मुझे कहा है कि कर्मचारियों को वेतन मिले की तारीख तैड नहीं है अब अगर वेतन ना मिले तो कोई काम क्या करेगा और इसलिए ये सुनिश्चित करेंगे कि एक तारीख को आपका वेतन निश्चित तोर पर आपको मिल जाए पंचारियों सच्चित मित्रों आप सब को साथवे बेतन मान का लाव तकार प्रभाव से दिया जाएगा और इसके साथ पंचारियों को समयमान बेतन मान भी दिया जाएगा भगवान ना करे लेकिन कई बार असमे काल के गाल में हमारे साथ ही चले जाते हैं ऐसे में भगवान ना करे कभी इसकी जगवत पड़े लेकिन अगर ऐसी परिस्ति बनती है तो पंचारियों की मृत्यों पर उनके आस्षतों को अनुकंपा न्युक्ति दे दी जाएगी उसके लिए अतंत सरल कर दिये जाएगी पंचारियों को सेवा निब्रित होने पर एक मुस्त तीन लाख रुपे की रासी देने का काम किया जाएगा PCO के पदों पर न्युक्ति के समय 50% आरक्षन ग्राम पंचारियों को दिया जाएगा पंचारियों को पांच लाख रुपे का दुर्गटना और स्वास्त भीमा योजना वो भी किया जाएगा पर मैं एक बात मानता हूं कि हम सास की सेवा में हैं तो सास की सेवा में कैसे बाकी सेवकों को जुट्टी मिलती है अवकास मिलता है बाकी सुविधाएं मिलती है मैं जानता हूं एक समय था तब आपका बेतन केबन 500 रुपया हुआ करता था आप में से कई लोग भूले नहीं होंगे इसको बढ़ाके 1250 रुपया किया गया है और फिर धीरे धीरे बढ़ाते हैं बढ़ाते हैं क्योंकि दिग्गी राजा ने तो 500 रुपया ही में रखा था उनने गुरू जी भी 500 रुपया में रखे थे अब 45 सचिब भी 500 रुपया में रखे थे लेकिन आप बताओ जब अपने ही जीवन का ठिकाना नहीं है तो अपन जन्ता की सेवा का से करें और इसलिए मैं आज ये फैसला कर रहा हूँ कि निमित कर्मचारियों के समान आपको सारी सुविधाय देने की प्रिक्रिया प्रारम्व की जाएगी ताकि सारी सुविधाय मैं न्यू पैंशन के आप सब को दी जा सके अधर मैं आपको नहीं जोड़ूँगा मैं